अगर आपने क्रीमी gravy वाली पनीर भुर्जी कभी ट्राई नहीं की है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज बनाएंगे बिल्कुल restaurant style paneer bhurji. कई लोग इसे ड्राई भी खाना पसंद करते हैं। आपको कैसी पसंद है आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे तो ये क्रीमी टेक्सचर में ज़्यादा पसंद आती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए पैन में डालेंगे वेजिटेबल ऑयल और थोड़ा सा बटर। बटर ज़रूर डालिएगा जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जीरे के साथ ही इसमें डालेंगे कटा हुआ गार्लिक। ये बारीक कटा गार्लिक है, इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। अब इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे अदरक। इसे भी मैंने बारीक चॉप कर रखा है। ये दोनों ही चीज़ें बारीक कटी हुई लेनी है आपको। हल्का सा इनका कच्चापन निकल जाए तब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा प्याज। प्याज को हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भुनना है। प्याज ट्रांजी हो गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सॉफ्ट होने तक पकाना है। अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। ये मैंने तीन टमाटर यूज़ किए हैं छोटे साइज़ के। टमाटर डालने के बाद इसे हमें पाँच से दस मिनट अच्छे से पकाना है जब तक टमाटर सॉफ्ट हो जाएं। टमाटर सॉफ्ट हो जाएं इसके लिए हमें इसमें नमक डाल देना है। नमक डालने से टमाटर जल्दी गल जाएंगे। नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक के पाँच से दस मिनट के लिए पका लीजिए। देखिए दस मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। आप स्पैचुला से इसे इस तरीके से मैश कर दीजिए। टमाटर जो हैं अच्छे से मिल जाने चाहिए, तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अभी इसमें हमें मसाले ऐड करने हैं और मसालों के साथ भी हमें इसे पकाना है। टमाटर और भी अच्छे से पक जाएंगे। अब इसमें ऐड कर लेते हैं मसाले। एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच किचन किंग मसाला। इसकी जगह आप गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। और दो चम्मच मैंने देगी मिर्च यूज़ की है, इससे इसमें कलर बहुत ही अच्छा आएगा। मैंने कोई भी हरी मिर्च इसमें यूज़ नहीं की थी। आप जितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से आप इसमें ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं। मसालों के साथ अच्छे से भुनने के बाद इसमें ऐड करेंगे आधा कप पानी, जिससे ये मसाले और gravy बहुत ही अच्छे तरीके से पक जाए।
पानी ऐड करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी और बटर। बटर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ज़्यादा बटर यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं और अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। क्योंकि हम रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो इसमें बटर तो जाएगा ही। अब इसमें ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ Paneer. ये मैंने बड़े साइज़ वाले ग्रेटर का यूज़ किया है, बारीक वाले का मत यूज़ करिएगा, वो बहुत ज़्यादा बारीक हो जाएगा, नहीं तो आप इसे हाथ से भी क्रश कर सकते हैं। ये मैंने 250 ग्राम Paneer इसमें ऐड कर दिया है, इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको थोड़ी और gravy चाहिए तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। इसी टाइम इसमें ऐड कर लीजिएगा और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं घर वाली फ्रेश मलाई। आप चाहें तो इसमें मार्केट वाली क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको क्रीमी टेक्सचर चाहिए तो इसे ज़रूर ऐड करिएगा, इससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, इसे स्किप मत कीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं। ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है, इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आ गया है। बस इसे गार्निश कर लेंगे अब कटे हुए हरे धनिए से। देखिए बिल्कुल market style creamy paneer bhurji तैयार है। चपाती, नान आप किसी के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। अब रेस्टोरेंट स्टाइल वाली Creamy paneer bhurji आप घर पे फटाफट से तैयार कर पाएंगे। रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करना मत भूलिएगा और पहली बार अगर मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप मुझे facebook और instagram पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। Bye guys.